मित्रों, ओम नमः शिवाय। मैं हूं आपके साथ रघुनाथ प्रसाद शास्त्री। प्रतिदिन की तरह लेकर आया हूं आज का राशिफल और पंचांग, जो चंद्र राशि पर आधारित है। जानते हैं आज का राशिफल और पंचांग।
दोस्तों, जय शंकर की। मैं हूं आपके साथ रघुनाथ प्रसाद शास्त्री। जानते हैं आज का पंचांग और राशिफल। सबसे पहले जानते हैं आज का पंचांग। आज मंगलवार 29 मार्च 2022 है। विक्रम संवत बीस सौ अठहत्तर, शक संवत उन्नीस सौ तिरालीस पल्व। चैत्र कृष्ण पक्ष द्वादशी तिथि है, जो दोपहर दो बजकर अड़तीस मिनट तक रहेगी। तत्पश्चात त्रयोदशी तिथि प्रारंभ हो जाएगी। सूर्योदय प्रातः छह बजकर पंद्रह मिनट पर होगा। सूर्यास्त शाम को छह बजकर सैंतीस मिनट पर होगा। शुभ समय ब्रह्म मुहूर्त प्रातः चार बजकर बयालीस मिनट से पाँच बजकर अट्ठाईस मिनट तक रहेगा। प्रातः संध्या का समय पाँच बजकर पाँच मिनट से छः बजकर पंद्रह मिनट तक रहेगा। अभिजीत मुहूर्त का समय है दोपहर बारह बजकर एक मिनट से बारह बजकर इक्यावन मिनट तक। इस समय कोई भी शुभ कार्य प्रारंभ करेंगे वह निर्विघ्न संपन्न होगा। विजय मुहूर्त दोपहर दो बजकर तीस मिनट से तीन बजकर उन्नीस मिनट तक रहेगा। इस समय में भी शुभ कार्य प्रारंभ कर सकते हैं। और अमृत काल का समय है रात्रि तीन बजकर अड़तालीस मिनट से पाँच बजकर बाईस मिनट तक। इस समय में भी शुभ कार्य प्रारंभ कर सकते हैं। अशुभ समय यानी राहु काल का समय, जिसे अशुभ काल कहा जाता है, वह समय है दोपहर तीन बजकर बत्तीस मिनट से पाँच बजकर चार मिनट तक। इस समय कोई भी शुभ कार्य प्रारंभ न करें। हट बस यदि कोई भी शुभ कार्य प्रारंभ करेंगे आपके कार्य में दिक्कतें और कठिनाइयां आएंगी। हो सकता है आपका कार्य सफल ना हो, इसलिए इस समय को टालें, शुभ समय का इंतजार करें। पञ्चक आज पूरा दिन है। जानते हैं आज का संपूर्ण राशिफल। सबसे पहले जानते हैं प्रथम राशि मेष राशि की जातकों का दिन कैसा व्यतीत होने वाला है। आज बिरादरी के व्यक्तियों से विवाद होने की पूर्ण संभावना है। पूर्ण सावधानी बनाए रखें और अपनी सभी वस्तुओं को संभाल कर रखें। चोरी जाने की आशंका बनी हुई है। जानते हैं अगली राशि वृषभ राशि के जातकों का दिन कैसा व्यतीत होने वाला है।
आज का समय ठीक नहीं कहा जा सकता है। किसी निकटतम व्यक्ति से विवाद हो सकता है। आय के मार्ग में कोई रुकावट पैदा करने की कोशिश करेगा। यात्रा आपके लिए फायदेमंद नहीं होगी, इसलिए आज यात्रा करना उचित न समझें। जानते हैं अगली राशि मिथुन राशि के जातकों का दिन कैसा व्यतीत होने वाला है। आज समय आपके पक्ष में है। कोई भी नया कार्य प्रारंभ करना चाहते हो तो अतिशीघ्र करें, लाभ मिलेगा। क्रोध पर नियंत्रण रखें, बेहतर होगा। जानते हैं अगली राशि कर्क राशि के जातकों का दिन कैसा व्यतीत होने वाला है। आज धार्मिक कार्यों के पीछे धन अधिक खर्च हो सकता है और लंबी यात्राएं भी हो सकती हैं। माता पिता का स्वास्थ्य खराब होने की संभावना है। ध्यान दें, मौज शौक के पीछे धन अधिक खर्च हो सकता है। जानते हैं अगली राशि सिंह राशि के जातकों का दिन कैसा व्यतीत होने वाला है। आज अपना धन संभाल कर रखें, चोरी जाने की संभावना है। खास तौर से महिलाओं को अपने आभूषण संभाल कर रखने चाहिए। किसी के बहकावे में आकर किसी को अशब्दों का प्रयोग न करें। शिव जी की पूजा आराधना आपके लिए लाभदायक होगी। जानते हैं अगली राशि कन्या राशि के जातकों का दिन कैसा व्यतीत होने वाला है। आज कुछ भी खरीदने का इरादा हो तो ज़्यादा धन लगाकर ना खरीदें, नहीं तो आपका पैसा कहीं फंस सकता है। स्वास्थ्य पर पूरी तरह से ध्यान दें। बुजुर्गों का आशीर्वाद आपके सर पर रहेगा। जानते हैं अगली राशि तुला राशि के जातकों का दिन कैसा व्यतीत होने वाला है। आज का दिन आपके लिए लाभदायक कहा जा सकता है। काफी प्रयास कर रहे जिन कार्यों को पूर्ण करने के लिए उनमें सफलता मिलने के आसार बढ़ रहे हैं। हनुमान जी की पूजा आराधना करना आपके लिए लाभदायक साबित होगा। जानते हैं अगली राशि वृश्चिक राशि के जातकों का दिन कैसा व्यतीत होने वाला है। आज क्रोध पर पूरी तरह से नियंत्रण रखें। दोपहिया वाहन चलाते समय मोबाइल फोन का प्रयोग कम से कम मात्रा में करें। भारी चोट लगने की संभावना है। धार्मिक कार्यों में रुचि बनाए रखें, जिससे लाभ मिलेगा। जानते हैं अगली राशि धनु राशि के जातकों का दिन कैसा व्यतीत होने वाला है। आज का दिन आपके लिए लाभदायक कहा जा सकता है। काफी प्रयास कर रहे जिन कार्यों को पूर्ण करने में उनमें सफलता मिलने के आसार बढ़ते हुए नजर आ रहे हैं। हनुमान जी की पूजा आराधना करें, जिससे दिन लाभदायक साबित होगा। जानते हैं अगली राशि मकर राशि के जातकों का दिन कैसा व्यतीत होने वाला है। आज पूर्व दिशा की यात्रा आपके लिए फायदेमंद नहीं होगी। वाहन खरीदने का मन बना रहे हो तो आज खरीदना उचित नहीं होगा। विषैले जीव से बचकर रहने की आवश्यकता समझें। धार्मिक कार्यों में रुचि बनाए रखें, जिससे बेहतर लाभ हो सकता है। जानते हैं अगली राशि कुंभ राशि के जातकों का दिन कैसा व्यतीत होने वाला है। आज महिला वर्ग के लिए अपने स्वास्थ्य का पूरी तरह से ध्यान रखना होगा। शास्त्रीय चरित्र का भी ध्यान रखना होगा। कोई व्यक्ति चरित्र पर कीचड़ उछालने का प्रयास कर सकता है। शिव जी की पूजा आराधना करना आपके लिए लाभदायक सिद्ध होगी। जानते हैं अगली राशि यानी अंतिम राशि मीन राशि के जातकों का दिन कैसा व्यतीत होने वाला है। आज लंबी यात्रा आपको फायदा पहुंचा सकती है। व्यवसायिक व्यक्तियों के लिए दिन सामान्य फलदायी कहा जा सकता है। पड़ोसी से बचकर रहें, विवाद की संभावना है। इलेक्ट्रॉनिक वस्तुएं खरीदना हितकर नहीं होगा। दोस्तों, ज्योतिष परामर्श के लिए संपर्क करें रघुनाथ प्रसाद शास्त्री जी से चौरानवे तिरपन पाँच सौ पचपन एक सौ ग्यारह पर। प्रत्येक दिन रात्रि दस बजे से ग्यारह बजे तक निःशुल्क। आपने यदि अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक शेयर करना बिल्कुल न भूलें, आइकन बेल दबाना बिल्कुल न भूलें, जिससे प्रत्येक जानकारी आपको सबसे पहले हो सके। जैसे कि प्रत्येक दिन का राशिफल, प्रत्येक पर्व का आर्टिकल, नई और ताज़ी खबरें।
ज्योतिष परामर्श के लिए संपर्क करें रघुनाथ प्रसाद शास्त्री जी से चौरानवे तिरपन पाँच सौ पचपन एक सौ ग्यारह पर प्रत्येक दिन।